विद्यार्थियों, पिछले पाठ में हमने श्वसन क्रिया, पेशी विभाजन इत्यादियों के बारे में पढ़ा। अब इस पाठ में हम सजीवों में सबसे महत्वपूर्ण जीवन प्रक्रिया, प्रजनन प्रक्रिया के बारे में पढ़ेंगे। विद्यार्थियों, क्या आपको मालूम है प्रजनन क्या होता है? ये जरूरी क्यों होता है? सजीव एक ही समय एक दूसरों जैसे और एक दूसरे से अलग क्यों लगते हैं? चलिए अब हम इन सवालों के जवाब ढूंढते हैं। प्रजनन प्रक्रिया से जनक नए पीढ़ी के उसी प्रजाति के सजीव बनाते हैं। प्रजनन की वजह से नए सजीव आबादी में वृद्धि करते हैं और इसीलिए वो प्रजाति पृथ्वी पर रहती है। सजीवों की उचित संख्या के कारण प्रजाति लुप्त नहीं होती। आपने तो दो प्रकार के पेशी विभाजन सीखे हैं, समसूत्री विभाजन और अर्धसूत्री विभाजन। ये दोनों प्रजनन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। जब नई पीढ़ी एक ही जनक से सूत्री विभाजन से बनती है तो उसे अलैंगिक प्रजनन कहा जाता है। दूसरी तरफ लैंगिक प्रजनन में दो जनक, स्त्री युग्मक और पुंयुग्मक या माता पिता होते हैं। वे अर्धसूत्री विभाजन से अगुणित जनक कोशिका बनाते हैं। दो जनक कोशिकाओं का संयोग होकर एक द्विगुणित युग्माणु बनता है। इस युग्माणु से नई पीढ़ी का सजीव बनता है। नए सजीव में कुछ गुणधर्म जनकों के समान होते हैं, लेकिन वो जनुकीय विविधता भी दिखाते हैं। दोनों प्रजनन प्रक्रियाओं के लाभ और सीमाएं होती है। अलैंगिक प्रजनन में वंश वृद्धि तेज गति से होती है, लेकिन नए सजीव जनुकीय विविधता नहीं दिखाते। सिर्फ एक जनक होने के कारण नई विशेषताएं प्रवेश नहीं कर सकती है। दूसरी ओर लैंगिक प्रजनन में वंश वृद्धि की गति धीमी होते हैं, लेकिन संतति में दोनों जनकों के गुणधर्म पाए जाते हैं। इनमें जनुकीय विविधता होती है। ये सजीव परिस्थितियों के बदलावों से अनुरूपण कर सकते हैं, इसीलिए प्रजाति के उत्तरजीविता की संभावना ज्यादा होती है। लुप्त होना टाल सकते हैं। इससे इन सजीवों में विभिन्नता होती जाती है। हम ये विभिन्नता की कल्पना कुछ उदाहरणों के साथ समझने की कोशिश करेंगे। गुड़हल के या गुलाब के फूलों के अनेक रंग, पौधों में पत्तों के विभिन्न आकार इत्यादि। अलैंगिक प्रजनन सहसा पुराने और आदिम सजीव जैसे बैक्टीरिया, पैरामेशियम, यूग्लिना, अमीबा इत्यादि में होता है। ये सजीव विविध अलैंगिक पद्धति से प्रजनन करते हैं, जैसे साधारण द्विभाजन या क्षैतिज द्विभाजन या ऊर्ध्वाधर द्विभाजन। जब परिस्थिति अनुकूल हो, जैसे पानी और अन्न की विपुलता हो, तब इस पद्धति से प्रजनन होता है। लेकिन ये सजीव अलैंगिक प्रजनन भी करते हैं जब परिस्थिति प्रतिकूल हो, इसे बहुविभाजन कहते हैं। इस प्रक्रिया में सजीव एक कठोर संरक्षक आवरण पुटी से संरक्षित होता है।
पुटी के अंदर सिर्फ़ केंद्रक का कई बार सूत्री विभाजन होकर अनेक केंद्रकों का निर्माण होता है। उसके पश्चात कोशिका द्रव्य का भी विभाजन होता है और अनेक छोटे छोटे सजीव तैयार होते हैं। अनुकूल परिस्थिति के वापस आने से पुटी का आवरण फट जाता है और नए सजीव मुक्त होते हैं। मुकुलन, हाइड्रा और ईस्ट मुकुलन प्रक्रिया से प्रजनन करते हैं। जनक सजीव के शरीर पर विशेष स्थान पर एक उभार तैयार होता है। समय के अनुसार मुकुल का रूपांतरण छोटे हाइड्रा में होकर वो जनक हाइड्रा से अलग हो जाता है। खंडी भवन, स्पाइरोगायरा, साइकॉन और काफ़ी सारे तंतुरूप सजीव खंडी भवन से प्रजनन करते हैं। जनक सजीव के शरीर का अनेक छोटे छोटे खंडों में विभाजन होता है। प्रत्येक नाय खंड नवजात सजीव के रूप में जीवन लेता है। पुनर्जनन, प्लेनेरिया जैसे प्राणी स्वयं के शरीर के दो टुकड़े करते हैं। प्रत्येक टुकड़े से शरीर का बचा हुआ हिस्सा नए से बनकर दो नवजात प्राणी निर्माण होते हैं। बीजाणुओं का निर्माण, बहुत सारे कवक अलैंगिक बीजाणु बनाते हैं। बीजाणु अंकुरित होते हैं और कवक जाल तैयार हो जाता है। शाकीय प्रजनन, कई वनस्पतियों में जैसे आलू, शकरकंद, बायोफाइमल, ब्रायोफाइमल में जड़, तना और पत्तों पर आगंतुक कलिकाओं द्वारा शाकीय प्रजनन होता है। लैंगिक प्रजनन, विद्यार्थियों, हमने पहले प्रजनन प्रक्रियाओं के बारे में बात की। उच्चतर वनस्पति और प्राणियों में इस प्रक्रिया का अध्ययन करेंगे। लैंगिक प्रजनन में नीचे दिए पायदान होते हैं। स्त्री युग्मक और पुयुग्मक अर्धसूत्री विभाजन से युग्मक बनाते हैं। युग्मकों का संभोग होकर युग्माणु की निर्मित होती है। युग्माणु अगले पीढ़ी की पहली पेशी होती है। भ्रूण की पेशियों से एक नवजात सजीव बनता है। अगली पीढ़ी जनुकीय विविधता दिखाते हैं। विद्यार्थियों, नीचे दिए उदाहरण से ये बात आपकी समझ में आ जाएगी। अगर हमने परिवार के सदस्यों की तुलना की तो समझ आएगा कि हर कोई दिखावट, बुद्धिमत्ता, अभिक्षमता जैसी चीजों में एक दूसरे से अलग है, फिर भी कई वैशिष्ट्य सब में समान हैं।